तो हेलो फ्रेंड्स मैं जाबिश और आपका स्वागत हमारी स्यूटूब चैनल एजूकेशन हमें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूले जिससे हमारी सभी नोटिफिकेशन और अपडेट आपको मिलते हैं सो कीप पॉचिंग गाइस कीप सब्सक्राइब कोश्चन नंबर 1.20 आये कोश्चन पर लेते हैं एपॉइंट चार्ज कॉज़ेज एन एलेक्ट्रिक फ्लक्स अफ माइनस 1.0 इंटो 10 तो दी पावर 3 न्यूटन मेटर स्क्वार पर कुलम तो पास थूरू एस फेरिकल गॉस्चियन सर्फेस अफ 10.0 सेंटिमेटर रडियस सेंटर्ड ओन दी चार्ज दो कोश्चन है इसमें पहला कोश्चन ये कहता है कि इसमें फ्लक्स दे रखा है फ्लक्स कितना है तो 5 is equal to minus 1.0 इंटो 10 तो दी पावर 3 न्यूटन मेटर स्क्वार कुलम इंवर्स ठीक है और इसमें जो इसफेर है उसका रेडियस कितना दे रहा है तो 10.0 सेंटिमेटर ठीक है पहला नंबर ये कह रहा है कि अगर हम r को new r को double कर दे ठीक है r dash मतलब new r को double कर दे तो 5 क्या होगा तो 5 उड़ भी 5 जो हो जाएगा वो हो जाएगा remains same अब आप कहिएगा कि ये remains same मतलब कोई change नहीं आएगा क्यों change नहीं आएगा क्योंकि Gauss theorem से हम जानते हैं from Gauss theorem चीक है Gauss theorem से हम ये चीज़ जानते हैं कि 5 is equal to होता है q by epsilon not और 5 relate करता है 5 जो flux होता है वो सिर्फ दो चीज़ पर depend करता है या तो charge पर depend करेगा या medium के nature पर मतलब epsilon not पर ये size या r पर depend नहीं करता है इस वज़े से ये change नहीं होगा b number question ये कहता है कि q का value क्या होगा तो यहाँ formula है 5 is equal to q by epsilon not तो q is equal to हो जाएगा 5 into epsilon not 5 का value है minus 1.0 into 10 to the power 3 और epsilon not का value 8.85 into 10 to the power minus 12 जब आप इसे solve करेंगे तो q का value निकल कर आएगा minus 8.85 into 10 to the power minus 9 कुलम और ये इसका answer है चीक है